तो दोस्तों, अब ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज़्यादा खुशी महसूस होगी। दरअसल हाल ही में भारत के हाथ बेहद ही ज़्यादा कीमती खजाना लग चुका है। इसके बाद अब भारत की ताकत कई गुना ज़्यादा बढ़ जाएगी। दरअसल ये खजाना इसलिए इतना ज़्यादा कीमती है क्योंकि इसकी जो मात्रा है वो भारत में कम पाई जाती है और हर साल भारत करोड़ों रुपए खर्च कर देता है इसको इंपोर्ट करने में। जी हाँ दोस्तों तो मैं बात कर रहा हूँ lithium के बारे में। दरअसल भारत हर साल 96 परसेंट से भी ज़्यादा हिस्सा lithium का अलग अलग देशों से इम्पोर्ट करता है और इसमें सबसे ज़्यादा हिस्सा चीन से इम्पोर्ट किया जाता है। लेकिन दोस्तों, अब ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज़्यादा खुशी महसूस होगी क्योंकि अब भारत के इस बड़े इंपोर्ट में एक बड़ी राहत मिलने वाली है। दरअसल 2018 में भारत ने अफ्रीका को 12.3 बिलियन डॉलर्स का लोन दिया था। ये लोन दरअसल इंडिया अफ्रीका पार्टनरशिप के तहत दिया गया था और अब वो टाइम आ चुका है कि अफ्रीका को ये लोन भारत को वापस करना है। लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं कि कोरोना के वजह से दुनिया के काफ़ी सारे देशों की अर्थव्यवस्था इधर उधर हो चुकी है और ऐसे में अफ्रीका भी अब काफ़ी ज़्यादा घाटे में चल रहा है और अब इसी रीजन के वजह से अफ्रीका ने भारत को एक ऑफ़र दिया है कि वो इस लोन का रीपेमेंट कैश में नहीं करेंगे, बल्कि वो अफ्रीका की काफ़ी सारी कीमती धातुओं को सप्लाई करेंगे, जैसे lithium ion, कोल और काफ़ी सारी नेचुरल रिसोर्सेज। ऐसे रिसोर्सेज को भारतीय कंपनी अफ्रीका में एक्सेस कर सकती है और उन्हें भारत में इंपोर्ट कर सकती है काफ़ी आसानी से। दरअसल ये भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है क्योंकि अफ्रीका की काफ़ी सारी माइंस पर चाइना का कब्जा है, लेकिन भारत ने अफ्रीका और काफ़ी सारी एशियन कंट्रीज़ को जो लोन दिया था उसी रीजन के वजह से आज भारत को ये रिसोर्सेज मिल रहे। तो दोस्तों, मैं जानता हूँ कि आप सब यही सोच रहे होंगे कि भारत में आखिर इतनी ज़्यादा lithium की डिमांड क्यों है। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि भारत ने नेट कार्बन ज़ीरो एमिशन का टारगेट सेट किया 2070 तक का, और hydrogen फ्यूल और इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हमें इस टारगेट को अचीव करने में मदद करेंगे। और अगर हम प्रेजेंट टाइम में देखें तो जो सबसे अच्छा साधन है इलेक्ट्रिसिटी को स्टोर करने का वो है lithium ion batteries. और अब अफ्रीका की मदद से भारत को एक काफी बड़ा साधन मिल चुका है lithium को भारत में इंपोर्ट करने का, और ये काफी ज्यादा फायदेमंद भी होगा हमारे लिए। और अगर हम डेटा पे नजर डालें तो 2020 और 21 में भारत ने 8000 करोड़ रुपए खर्च कर दिए lithium को इंपोर्ट करने में। वहीं 2021 और 22 में 13000 करोड़ से भी ज्यादा खर्च कर दिए lithium को इंपोर्ट करने में दूसरी कंट्रियों से। और अब भारत की इस नई डील से इतना सारा भारत का पैसा बच जाएगा तो ये भारत के हाथ खजाना लगने जैसा ही है। तो दोस्तों, इस पर आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मैं इस चैनल पे भारत की ऐसी अपडेट लाते रहता हूँ। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। जय हिंद।